हेलो हाय नमस्कार सलाम, मैं आकिब रजा Newz Plus से। नीट यानी नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट देश भर में इसका एंट्रेंस एग्जाम हुआ। इस बीच Kerala के कोल्लम शहर से बेहद शर्मनाक मामला सामने आया है। छात्राओं ने रुआसा मन से जवाब दिया कि अपना बरा उतारो वरना जाओ। इस पर विरोध हुआ और सिक्योरिटी वाले ने इस पर कहा कि क्या तुम्हारा बरा तुम्हारे भविष्य से ज़्यादा अहम है। देश भर में 17 जुलाई को नीट का मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम हुआ। अगर यही Kerala की हम बात करें तो देश में सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट में नंबर वन माना जाता है। देश में शिक्षा के मामले में नंबर वन माना जाता है। मगर आपने वो कहावत सुनी होगी कि क्या तुम पढ़े लिखे गवार हो क्या। ये कहावत दरअसल सच हो गया है। Kerala के कोल्लम शहर में एंट्रेंस एग्जाम के दौरान छात्राओं से चेकिंग के नाम पर उनकी बरा उतरवाई गई। वहां मौजूद लड़की ने बताया कि उनसे पूछा गया कि क्या तुम्हारे बरा में मेटल हुक है। जब लड़की ने कहा कि हाँ मेरे बरा में मेटल हुक है, तो उनसे कहा गया कि तुम अपना बरा उतार दो और पहली लाइन में लग जाओ। जिसके बाद लड़की लाइन में लग गई और उनको कहा गया कि तुम अपना बरा उतार दो। उसके बाद बरा को जमा ले लिया गया। लड़की ने देखा कि बरा जो है एक गुच्छे में जमा किया जा रहा था। कई लड़कियां भी ऐसा कर रही थी। जिसके बाद लड़की आगे पहुंची और एग्जाम हॉल में गई। एग्जाम हॉल में जाने के बाद कई लड़कियों का यही हाल था। बरा ना होने के कारण शर्मसार लड़कियां अपने तन को अपने बालों से ढक रही थीं। ये मामला Marthoma institute of information technology का है। ये मामला जब सामने आया तो लड़की के पिता ने शिकायत दर्ज कराई और आगे मामला तूल पकड़ता गया। 19 जुलाई को दो और शिकायतें दर्ज कराई गई, जिसके बाद बवाल बढ़ता नजर आ रहा था। जिसके बाद मामला तूल पकड़ता सामने आया, जिसके बाद नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने घटना की जांच के लिए फैक्ट फाइंडिंग टीम को आदेश दिया। हालांकि एजेंसी ने पहले आरोपों से इनकार कर दिया था, जिसके बाद Kerala पुलिस ने बताया कि मामला की जांच की गई, जिसके बाद पांच महिला आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। अगर आप हमारे वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कमेंट कर ले। अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दे। मुझे दीजिए इजाज़त, बहुत बहुत शुक्रिया।